बेल खाठाना छेतर के चितवना गाओं में सोवार को रास्ते की 25 के दौरान दो पक्षों में मारपीट हो गई मारपीट में खुले आम तमंचा वा फिस्टल लहराया गया जिसमें तीन लोग घाइल हो गए जिनने जिलास पताल में भरती कराया गया है मंगलवार को मारपीट वा तमंचा तथा पिश्टल लहराने का वीडियो वाइरल हो गया जिसमें एक युवक तमंचा लहराते हुए दिख रहा है जिसके बाद पुलिस ने एक पक्ष की तहरीर पर 13 लोगों के खिलाफ मारपीट बलवा हत्या के प्रयास के आरोप में केस दर पुद्गी में हो रहा था इस दोरान रास्ते की जमीन पर कबजा करने वाले गाउं के ही जै प्रकास सिंग उनका बेटा छोटू सिंग धननजय सिंग नर्वदेश्वर सिंग उर्फ मुन्नू हैपी हरिश चंदर सिंग योगेंदर सिंग जै चंदर सिंग आय और हमला कर द दिकल गई साथ ही अनिल सिंग वा अन्य हमलावरों ने सिया राम को भाला मार दिया घटना में सिया राम वा उनका बेटा शतुधन वा सिया राम खायल हो गए जिन्हें जिला स्पताल में भरती कराया गया है आरोप है कि जोरान पिश्टल तमंचा वा लाठियों से भी केस दर्च किया है पुलिस ने धननजय सिंग वा विकास उर्फ छोटू सिंग को गिरफतार कर लिया है इस संबंध में सियो गोला श्याम दियोबिंद ने बताया कि रास्ते की पैमाईश के दौरान सोमवार को दो पक्षों में विवाद हुआ था एक पक्ष की तहरीर पर क केस दर्च कर दो आरोपीतों को गिरफतार किया गया है संबंध में गोरफपूर नियू से बात करते हुए सीयो गोला श्याम दियोबिंद ने कहा अजिए सथरुगन सिंग्ग जी रास्ते में अबेर कपजा किया हैं लोग सरकारी रास्ते पे तो वही नपप रहा था लेकपाल कॉंग गये थे उसी बात पर हो गी थी जलब इसे वो पिश्टल उस्ट लिये से कट्टा लिये से लाथी भाला इसम लिये थे वो लोग पिश्टल से गोली मारे यहां से लग के निकल गई और एक थे जब प्रकाश सिंग वो बाले से मारे तो यहां लगा कितने लोगों के खिलाब लग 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 हो गया है कल दिनांग गठाइस को ठाना बेल गाट अंतर ग्राम चितावना में रास्ते के विवाद को लेकर दो पच्छों में मारपीट की गठना होई जिसमें एक पच्छ से दो दो लोगों को गंभीर चोटे आई जो प्रात्मिक स्वास्त केंद्र बेल गार्ट से निफर जिलाच किस्ताले के रिए हैं इसमें जियाराम सिंग की तरीफ पर जनंजय सिंग आज 13 नफर के गुरूप के मुतद्मा पंजे कृप हुआ है इसमें आज बेल गार्ट पुलीस झाल